दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। NewsClick के खास कार्यक्रम आज की बात में आपका स्वागत है। झारखंड के चुनाव नतीजे सामने आ चुके हैं। भारतीय जनता पार्टी ने खासकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह जी ने एक नारा दिया था। झारखंड में भारतीय जनता पार्टी का ये सबसे बड़ा नारा था, पैंसठ पार। यानी सीटें जो थीं सैंतीस थीं पिछली बार, उसको उन्होंने मैनेज किया था और एक बहुमत उनको काम चलाऊ बहुमत मिल गया था, क्योंकि आजसू के कुछ लोग उनका समर्थन कर रहे थे और इसके अलावा जो मरांडी साहब की पार्टी है उसके कई विधायक उनके साथ आ जुड़े थे। इस बार उनका नारा था पैंसठ पार, लेकिन देखिए क्या दिलचस्प वाकया हुआ, पैंसठ पा, पार क्या तीस पार नहीं कर पाए। और इस तरह भारतीय जनता पार्टी की जो ताकतवर जोड़ी है नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी, दोनों की चाणक्य नीति चकनाचूर हो गई झारखंड के मैदान में। झारखंड के जंगल, झारखंड के जो वहाँ के पहाड़ी इलाके हैं, वहाँ पे इतना ज़बरदस्त प्रचार अभियान चलाया गया। एक एक दिन ग्यारह ग्यारह हेलीकॉप्टर भारतीय जनता पार्टी के दौड़ रहे थे और जो विपक्ष में थे उनके पास एक या दो बामुश्किल जुट पाते थे। लेकिन ये कमाल है जनता का, ये कमाल है उन मसलों का, उन मुद्दों का जिस पर पूरी झारखंडी आवाम में एक तरह की गजब की एकजुटता सामने आ गई। दोस्तों, इस नतीजे के कई ऐसे महत्वपूर्ण संकेत हैं, कई ऐसे महत्वपूर्ण संदेश हैं जो न सिर्फ किसी एक सूबे यानी झारखंड के लिए महत्वपूर्ण हैं, बल्कि पूरे देश के लिए महत्वपूर्ण हैं। पहला पहला मेरे हिसाब से जो है कि एक मोदी मैजिक और शाह की जो चाणक्य नीति है, जिसके बारे में कहा जाता था कि ये हमेशा इसका असर बना रहता है, वो बेअसर हो गई। और ये जो बेअसर होना है एक छोटे से राज्य में, कहा जा सकता है कि इक्यासी सीटों का यह राज्य पूरे देश का कैसे पर्यायवाची बन सकता है, पूरे देश को कैसे रिफ्लेक्ट कर सकता है। लेकिन मैं समझता हूं कि ये छोटे राज्य ने पूरे देश को एक रास्ता दिखाया है। जैसे लगता है कि कोई कह रहा हो कि झारखंड शोज द वे, पूरे देश के लिए एक रास्ता दिखा रहा है कि अगर केंद्र की मौजूदा सत्ता लोकतंत्र का निषेध कर रही है, अगर वो भारत के संविधान की धज्जियां उड़ाती नजर आ रही है, अगर भारत की आवाम के साथ वो धोखाधड़ी कर रही है, अगर भारत के लोगों को वो निराश कर रही है, तो शायद झारखंड का ये रास्ता है जो लोगों को जोड़ सकता है, लोकतंत्र को मजबूती दे सकता है और सेकुलर कॉन्स्टिट्यूशन को एक ताकत दे सकता है। और वो क्या है? झारखंड में जो झारखंड मुक्ति मोर्चा वहां का एक संगठन है, क्षेत्रीय संगठन है, उसने क्या किया, वो जानता था कि वो इसकी इतनी बड़ी ताकत नहीं है कि नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जी की अगुवाई वाली भारतीय जनता पार्टी का वो मुकाबला कर सके। बहुत रियलिस्टिक थे वो और उन्होंने एक यथार्थवादी सोच के साथ यथार्थवादी रणनीति बनाई। उन्होंने CONGRESS जो लुटी पुटी थी पूरी झारखंड में, जिसका अध्यक्ष जो था प्रांतीय अध्यक्ष चुनाव से ऐन पहले भाग गया था किसी और दल में, और जिसके पास संगठन नाम की कोई चीज नहीं थी, कुल मिलाकर कुछ एक नेता थे और अवाम में भी कोई CONGRESS की बहुत अच्छी हैसियत नहीं थी। उन्होंने झारखंड मुक्ति मोर्चा, जिसके पास वाकई अपने इलाकों में जनाधार था, उस जनाधार को लेकर Hemant Soren जो उसके युवा नेता नेता थे, उन्होंने CONGRESS को जितने डेमोक्रेटिक सेकुलर या कम से कम भारत के संविधान में जो आस्था रखने वाले दल हैं उनको उन्होंने जुटाना शुरू किया। उन्होंने पहले CONGRESS को जोड़ा, फिर आरजेडी को जोड़ा। आरजेडी भागती नजर आई, लेकिन फिर भी उन्होंने पकड़ लिया, कहा कि नहीं साथ रहना है। उन्होंने जितनी सीटें मांगी उन्होंने दे दी और इसके बाद तीन दलों का एक गठबंधन बना। वामपंथियों के साथ भी उन्होंने कोशिश की लेकिन नहीं बात बन पाई और कुल मिलाकर उन्होंने एक क्षेत्रीय गठबंधन बनाया। उसका जो चरित्र है, उसका जो स्वरूप है वो डेमोक्रेटिक रखा। उन्होंने कहा कि इसमें कोऑर्डिनेशन हमारी होगी, अगर हम सत्ता में आए थे और नहीं भी सत्ता में आएंगे तो भी हमारे पास कोऑर्डिनेशन होगा, कोऑर्डिनेशन कमेटी होगी, हमारे पास एजेंडा होगा, उस एजेंडे के तहत हम काम करेंगे, हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता जनता और उसके सरोकार होंगे। ये बात तय करके उन्होंने लड़ा चुनाव। मुझे ऐसा लगता है दोस्तों, ये जो संदेश है वो बहुत बड़ा संदेश है पूरे देश के लिए कि इस वक्त भी अगर देखा जाए तो जो सबसे ताकतवर जोड़ी है नरेंद्र मोदी जी अमित शाह जी की, उनकी जो भाजपा की अपनी एक खास स्टाइल है इन दोनों के नेतृत्व में, इसको अगर कोई शिकस्त दे सकता है तो वो झारखंड का ही विपक्षी मॉडल, एक ऐसा मॉडल जो अपने कैरेक्टर में फेडरल हो, जिसमें क्षेत्रीय दलों की जो एकता है उसको पुख्ता किया जाए, जिसमें राष्ट्रीय दल भी माने कि क्षेत्रीय दल भी उनकी बराबरी में है, खासकर उस सूबे में। CONGRESS ने कोई ईगो नहीं शो किया, CONGRESS ने कोई अपना राष्ट्रीय एक जो अहम है, जो राष्ट्रीय ईगो है, CONGRESS ने वो शो नहीं किया। उन्होंने Hemant Soren के नेतृत्व में पूरा यकीन किया और अपने आप को दूसरे नंबर पर रखा, दूसरे एक यूं कहा जाए छोटे भाई के तौर पे उन्होंने ट्रीट किया। तो यहां CONGRESS का ईगो सामने नहीं आया और यही कारण है कि Hemant Soren की अगुवाई में एक अजीब तरह का एक मोर्चा, अजीब तरह का मैं ये कह रहा हूं कि इसके पहले जब भी कोई मोर्चा बनता था राज्यों में तो जो सबसे बड़ी पार्टी देश की है वो उसकी अगुवाई करने लगती थी, लेकिन यहां CONGRESS ने स्वीकार किया कि यहां अगुवाई Hemant Soren यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा करेगा, इसमें किसी को कोई ऐतराज नहीं था। और यही बात तेजस्वी यादव जो राष्ट्रीय जनता दल के नेता हैं उन्होंने भी माना। तो मैं समझता हूं कि ये जो फार्मूला जो सामने झारखंड से आया है वो फार्मूला भारत के लिए भी, भारत की संपूर्ण राष्ट्रीय राजनीति के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है कि आज देश को एक बेहतर ढंग का ढंग का सेकुलर डेमोक्रेटिक फेडरल एक फ्रंट चाहिए, एक ऐसा मोर्चा चाहिए जो भारत के संविधान में यकीन करता हो, जो डेमोक्रेसी में यकीन करता हो, जो सेकुलरिज्म में यकीन करता हो और जो आवाम के सरोकारों और मुद्दों को लेकर लंबी लड़ाई लड़ने का मादा रखता हो। तो ये जो एक, एक संदेश है, एक जो बहुत महत्वपूर्ण जो बात उभरती है इस जनादेश से, वो ये थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता था। दोस्तों, और इससे जुड़ी एक और बात जो मुझे याद आ रही है कि अगर आपको याद हो कि कुछ महीने पहले, यानी पिछले साल जब इलेक्शंस हुए थे, एक साल पूरा हो रहा है छत्तीसगढ़, राजस्थान और मध्य प्रदेश के, तो सबसे अधिक सफलता जो विपक्ष को मिली थी वो राजस्थान और मध्य प्रदेश में नहीं, वो छत्तीसगढ़ में मिली थी। और छत्तीसगढ़ में सफलता पाने का CONGRESS पार्टी को जो सबसे बड़ी उसकी वजह थी दोस्तों, वो क्या थी? वो ये थी कि CONGRESS पार्टी ने छत्तीसगढ़ में वहां के जो प्रदेश CONGRESS के अध्यक्ष थे भूपेश बघेल, जो बुनियादी तौर पे एक किसान नौजवान नेता रहे हैं, वो किसानों में उनका काम रहा है, उनके ऊपर पूरा भरोसा किया और केंद्रीय नेतृत्व ने उनके ऊपर सारी अपनी चीज़ों को दिल्ली से नहीं थोपा कि आपको ऐसे करना है, ये करना है, वो करना है। एजेंडा तक भूपेश बघेल और उनके सहयोगियों ने छत्तीसगढ़ में तय किया। और यही कारण है कि उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के जो राष्ट्रीय नेतृत्व है और जो स्थानीय नेतृत्व है, रमन सिंह उस समय मुख्यमंत्री थे, उनके विरुद्ध जो स्ट्रेटजी बनाई चुनाव की, उसमें उन्होंने सॉफ्ट हिंदुत्व, जो कि मध्य प्रदेश और थोड़ा बहुत राजस्थान में भी दिखाई पड़ा था, उसको उन्होंने बिल्कुल नहीं अडॉप्ट किया अपनी इलेक्शन स्ट्रेटजी के तौर पे। उन्होंने नौजवानों के सवाल को, किसानों के सवाल को, ट्राइबल्स के सवाल को छत्तीसगढ़ में अहम भूमिका में उन्होंने पेश किया और उनको बेशुमार सफलता मिली। ऐसी सफलता CONGRESS को शायद ही कभी मिली हो छत्तीसगढ़ जैसे सूबे में। तो इसके अलावा एक और पहलू अगर आप देखिए महाराष्ट्र का, जब तक महाराष्ट्र में शरद पवार की राजनीति थोड़ी सी मोदी और अमित शाह जी की जो अगुवाई वाली सरकार है और उसकी जो टैक्टिस होती है कि सूबों में या केंद्रीय स्तर की राजनीति करने वाले जो लोग विपक्ष में हैं उनको डराया जाए, धमकाया जाए, किसी तरह से उनको परेशान किया जाए, जैसे ही शरद पवार ईडी सीबीआई की किसी भी घेरेबंदी को तोड़कर बाहर आ गए, जैसे ही उनको लगा कि ये हमें घेरना चाहते हैं, ये नहीं चाहते कि हम लड़ें, उन्होंने उस घेराबंदी को तोड़ दिया और जमकर जब उन्होंने लड़ना शुरू किया तो दोस्तों देवेंद्र फडणवीस की सरकार का रास्ता बंद हो गया और शिवसेना भी दरक गई। शिवसेना ने उस गठबंधन को तोड़ दिया और एक तरह से कमाल की बात हुई कि विपक्ष ने वहां सरकार बना लिया। तो ये जो जो कारण था, वहां भी अगर आप पाएंगे कि महाराष्ट्र में किसानों के सवाल को सबसे प्रमुखता से उठाया था शरद पवार ने और उन्होंने एक ऐसे गठबंधन की बुनियाद रखी CONGRESS के साथ जिसमें इश्यूज ज्यादा महत्वपूर्ण थे, नेता नहीं।
और वहां भी CONGRESS पार्टी ने अपने को केंद्रीय स्तर से थोपा नहीं कि हम ये चाहते हैं वो चाहते हैं, उन्होंने स्थानीय नेताओं को महत्व दिया। तो मुझे लगता है कि जिस तरह से छत्तीसगढ़ में रमन का सत्ता से गमन तय हुआ और जिस तरह देवेंद्र फडणवीस के सपने चकनाचूर हो गए महाराष्ट्र में, ये सारी चीज़ें अगर कंटिन्यूटी में आप देखें तो झारखंड एक बड़ा संदेश देता है जिसकी बात मैं कर रहा था, और वो है एक फेडरल किस्म की secular democratic issue based unity और एक अच्छा यूनाइटेड फ्रंट आज की ज़रूरत है इस देश को। इसमें मुझे नहीं लगता कि किसी को कोई संदेह होना चाहिए। ये दीवार पर लिखी एक ऐसी इबारत की तरह चमक रहा है ये संदेश जो झारखंड से निकलता है, जिसे सभी सियासतदानों को और देश के सभी जो एनालिस्ट हैं, जो विश्लेषक हैं, व्याख्याकार हैं, उनको भी समझने की ज़रूरत है। और मैं तो ये कहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी जी की सरकार, इसको भी समझने की कोशिश करनी चाहिए। इस इबारत को जो संदेश की शक्ल में सामने आ रही है, अगर आप इस देश के संविधान को छेड़ना चाहते हैं, अगर आप इस देश में नागरिकता के नाम पर विद्वेष की खेती उगाना चाहते हैं, जहरीली खेती, तो यकीनन लोग खड़े होंगे। हिंदू मुसलमान में चाहे लोगों को बांटने की जितनी साजिशें की जाएं, लेकिन हिंदू और मुसलमान दोनों एक होकर लड़ेंगे, जैसा उन्होंने झारखंड में लड़कर दिखा दिया है। और माफ़ कीजिएगा, अगर आप हिंदू की बात करते हैं तो हिंदू एकता जैसी कोई चीज़ होती नहीं है। क्या है, जब मुसलमान को आप सामने रखते हैं तो वहाँ पर हिंदू दिखाई देता है, वरना हिंदू क्या है, जातियों का, जितनी बिरादरियां हैं, जितनी जातियां हैं, उनका एक पुंज है, एक ऐसा अम्ब्रेला है जिसमें सारे के सारे अलग अलग बिखरते नजर आते हैं। इसलिए सबसे बड़ी एकता, सबसे बड़ा अम्ब्रेला अवाम की एकता का है, जो मुद्दों पर आधारित होना चाहिए। इसलिए दोस्तों, बिल्कुल अंत में मैं अपनी बात ख़त्म करूंगा जाते जाते कि इस वक्त जो नागरिक नागरिकता संशोधन कानून है और जो NRC है, इन दोनों पर एक तरह से जनादेश दिया है झारखंड के लोगों ने। नागरिकता संशोधन कानून और NRC के बीच में यह चुनाव हुआ है, जब सारे देश में गहमा-गहमी थी, जब तमाम तरह की खुराफातें सत्ता की तरफ से हो रही थीं और जब लोग सड़कों पर उतरकर लड़ रहे थे, उसी वक्त ये चुनाव हो रहा था। इस चुनाव में जिस तरह का बहुमत विपक्ष को मिला है, यकीनन उसने ये साबित कर दिया कि इस देश का हिंदू, इस देश का मुसलमान, इस देश का सिख, इस देश का ईसाई, कोई भी नागरिकता पर इस तरह की तानाशाही नहीं झेलना चाहता, इस तरह की तानाशाही को बर्दाश्त नहीं करना चाहता। तो ये मैं समझता हूं कि अंतिम टिप्पणी करके मैं अपनी बात ख़त्म करता हूं दोस्तों, कि इस वक्त हमारे देश के सामने जो बड़े संकट हैं उन पर सत्ता पक्ष को भी लौटना चाहिए, अगर वो सचमुच चाहते हैं कि लोकतंत्र हमारे देश का उनकी वजह से चौपट ना हो, जिसको वो लगातार चौपट करने की कोशिश करते दिखाई दे रहे हैं। इन्हीं शब्दों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, शुक्रिया, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।